नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Indian Rojgar में। दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर जो है आप सभी के लिए निकल कर आ चुकी है। दोस्तों indiancoastguard यानी भारतीय तटरक्षक बल में दोस्तों नाविक GD यानी जनरल ड्यूटी, DB यानी डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक के पदों पर दोस्तों भारी भर्ती निकलने वाली है। 2021 की दोस्तों Coast Guard की सबसे बड़ी भर्ती होगी दोस्तों, और इस बड़ी भर्ती में सबके एडमिट कार्ड आएंगे दोस्तों और सभी को एग्जाम देने का मौका मिलेगा। सो दोस्तों आप सभी ज़रूर से तैयार हो जाइए इस भर्ती के लिए, चाहे आप नेवी SSR AA की तैयारी कर रहे थे, इंडियन एयरफोर्स एक्स या वाई ग्रुप की तैयारी कर रहे थे, या फिर नेवी MR की तैयारी कर रहे थे, आप सभी को दोस्तों इस भर्ती के लिए प्रिपेयर ज़रूर करना है, क्योंकि दोस्तों ऐसा मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा। कई बार दोस्तों आपने देखा होगा कि शुरुआत में ही जो कैंडिडेट इसका फ़ायदा उठा लेते हैं, बाद में तो दोस्तों भीड़ लग जाती है, लेकिन जो पहले फ़ायदा उठा लेते हैं वही फ़ायदे में रह जाते हैं। सो वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखते रहेगा दोस्तों। डिटेल्ड में मैं जो है आपको इस नाविक GD, DB और यांत्रिक की भर्ती के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा, बिल्कुल डिटेल में मैं आपको सारी बातें बता दूंगा। दोस्तों यहाँ पर कुल जो पद रखे गए हैं वो 358 रखे गए हैं। बहुत ही बड़ी संख्या होती है दोस्तों 358, जिसमें 10th पास वालों के लिए भी पद है, 12th पास वालों के लिए भी पद हैं, ITI वालों के लिए भी पद है और जिन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है उनके लिए भी पद हैं। सो ध्यान रखना दोस्तों, इसमें केवल जिन्होंने केवल 10वीं की है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने केवल 12वीं की है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने केवल ITI की है वो भी, और जिन्होंने केवल और केवल डिप्लोमा किया है वो भी आवेदन कर सकते हैं। सारी बातें दोस्तों विद प्रूफ मैं आपको बताने वाला हूं, तो आप सभी ना वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देना चाहता हूं, मैं डेली शाम को 6 बजे अनअकैडमी पर एक फ्री लाइव क्लास लेता हूं दोस्तों, जिसे आप सभी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए Unacademy Learning App को डाउनलोड कीजिए। लर्निंग ऐप को डाउनलोड करने के बाद दोस्तों SignUp Code आपको एंटर करना है। Sign up code, sign up code क्या है दोस्तों, INDIAN. SignUp Code है भाई INDIAN, INDIAN I N D I A N, ये मेरा SignUp Code है। कहीं पर भी अगर आपसे Activation Code मांगे, SignUp Code मांगे, रेफरल कोड मांगे, तो आपको सिंपल INDIAN डाल देना है। और दोस्तों अनअकैडमी पर कोई भी अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आप सभी को इंडियन प्रोमो कोड यूज करना है। एक अचीवर बैच आ रहा है दोस्तों NDA 2021 के लिए, जिसमें दोस्तों इंडिया के टॉप एजुकेटर से आप जो है NDA की प्रिपरेशन कर सकते हो, वो भी आप अनअकैडमी प्लस लेने के बाद ज्वाइन कर सकते हो। और मेरी जो शाम को छः बजे क्लास होती है दोस्तों, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों। कोई आपको पैसा देने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको एक साइन अप या फिर रेफरल या फिर दोस्तों Activation Code एंटर करना होगा, जो कि मैं आपको बता रहा हूं INDIAN. इसे डालने के बाद दोस्तों आप फ्री में मेरी क्लास हम लोग कर पाएंगे। दोस्तों अनअकैडमी को डाउनलोड करने का लिंक, मुझे फॉलो करने का लिंक और मेरी शाम को छः बजे वाली स्पेशल क्लास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार जरूर से चेकआउट कीजिएगा। सो अब दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ भाई ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जो कि दोस्तों अभी जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। और यहाँ पर दोस्तों ये जहाँ तक मेरा अनुमान है भाई रियल है। जी हाँ दोस्तों, ये रियल हो सकता है, मैक्सिमम चांसेस है। हंड्रेड में से दोस्तों 99% चांसेस हैं कि ये जो नोटिफिकेशन है ये आपका रियल हो। सो दोस्तों बहुत ही जल्द ये आपको ना साइट पर भी देखने को मिल सकता है। इनफैक्ट आपको अभी कुछ ही दिनों के बाद ये साइट पर देखने को मिल सकता है। बहुत ही बड़ा बदलाव दोस्तों भारतीय तटरक्षक बल यानी indiancoastguard जो है करने वाला है। दोस्तों Indian coast guard ministry of defence के अंतर्गत ही आता है, सो ये भी आप ध्यान रखना। और इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों जनवरी के स्टार्टिंग में, इसके लिए ऑनलाइन जो फॉर्म है दोस्तों वो आपके कब स्टार्ट हो रहे हैं, वो हो रहे हैं भाई जनवरी के स्टार्टिंग में, यानी पाँच जनवरी से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। और आपकी जो लास्ट डेट रखी गई है दोस्तों वो उन्नीस जून उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस से फार्म भरे जाएंगे और उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आप जो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सो दोस्तों आपके लिए सुनहरा मौका है भारतीय तटरक्षक बल को ज्वाइन करने के लिए। सो यहाँ पर तीन पोस्ट निकाली जाएंगी दोस्तों। एक तो निकाली जाएंगी नाविक जनरल ड्यूटी की, दूसरी पोस्ट जो हमारे पास होंगी दोस्तों नाविक जनरल ड्यूटी की, उसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है दोस्तों नाविक डोमेस्टिक ब्रांच की और यांत्रिक की। ये दोस्तों अलग अलग टाइम पे indiancoastguard द्वारा निकाली जाती हैं, लेकिन अब की बार कंबाइंड रूप से निकाल दी दोस्तों, जो कि मेरे अकॉर्डिंग एक बेस्ट डिसीजन है indiancoastguard की तरफ से। अब बात करें दोस्तों क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर अगर आप नाविक GD यानी जनरल ड्यूटी के लिए निकालना चाहते हो, इस इसको आप कंपेयर कर सकते हो दोस्तों इंडियन नेवी एसएसआर और एयरफोर्स वाई ग्रुप से, एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप दोनों से ही कंपेयर कर सकते हो इसको आप। यहाँ पर दोस्तों टेन प्लस टू अगर आपने की है मैथमेटिक्स और फिजिक्स के साथ, तो इसके लिए आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। coast guard नाविक डोमेस्टिक ब्रांच, अभी दोस्तों इसके एडमिट कार्ड आए हैं और फिर से ये भर्ती आने वाली है भाई, ध्यान रखना। इसके लिए दोस्तों क्या है, दो बार, अब की बार तो निकल गए दोस्तों, एग्जाम भी होगा। उसके बाद दोस्तों जो ये अब की बार वाली आएगी इसमें ऑनलाइन एग्जाम होगा। इसमें दसवीं पास अगर आपने की है, दसवीं अगर आपने पास कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यांत्रिक के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें आपने दसवीं के साथ ही साथ दोस्तों आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, चाहे आपके पास इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर टेलीकम्युनिकेशन में दोस्तों आपके पास डिप्लोमा है, इंजीनियरिंग है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सो ध्यान रखना दोस्तों, लेकिन आपने किसी भी बोर्ड से की हो दोस्तों, वो जो बोर्ड है वो आपका जो है एक रजिस्टर्ड होना चाहिए। सो ध्यान रखना दोस्तों, रजिस्टर्ड होना चाहिए। बाकी किसी भी स्टेट बोर्ड से किया है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट के बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सभी की जो एज लिमिट है वो अलग अलग है। सो ध्यान रखना दोस्तों, जो जनरल एज लिमिट है वो अट्ठारह से बाईस साल रखी गई है, जिसमें रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा दोस्तों, जिसमें एस सी एस टी को पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ओबीसी उम्मीदवारों को तीन साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। सो दोस्तों जनरल के लिए अठारह से बाईस है, एस सी एस टी के लिए दोस्तों अठारह से सत्ताईस साल है, ओबीसी के लिए अठारह से पच्चीस साल आयु है। सो भाई बहुत ही ज़्यादा उम्र सीमा दोस्तों, सो आप जरूर अप्लाई कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर हम नाविक GD की, तो आप जो है एज क्राइटेरिया देख सकते हैं एक अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे से इकतीस जुलाई दो हज़ार तीन के बीच। उसके बाद दोस्तों नाविक डिब्बी के लिए बात करें तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से तीस सितंबर दो हज़ार 3 के बीच जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ रखी गई है। सो यहाँ पर आप सभी देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसीज भी बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों, अब की बार डिब्बी में बता था वैकेंसीज। सो यहाँ पे coast guard जनरल ड्यूटी में बता दिया है। तो कुल मिलाकर जो GD है दोस्तों उसमें 260 पोस्ट हैं। डोमेस्टिक ब्रांच की बात करें तो 50 ही पोस्ट रखी गई हैं। सो अब की बार दोस्तों 50 पोस्ट आपकी डिब्बी में रखी गई हैं। मैकेनिकल दोस्तों यांत्रिक की जो कुल मिला के पोस्ट हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों यांत्रिक की जो पोस्ट हैं वो आपकी 48 हैं, 31 आपकी मैकेनिकल की, 7 इलेक्ट्रिकल की और 10 इलेक्ट्रॉनिक्स की हैं। सो कुल मिला के दोस्तों फोर्टी, 48 जो है आपकी किसकी पोस्ट है, यांत्रिक की पोस्ट है। सो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों सबसे बड़ा जो बदलाव हुआ है वो है भाई एग्जाम प्रोसेस या फिर सिलेक्शन प्रोसेस जो भी आप कहें। इसमें क्या किया है दोस्तों, अब की बार रिटर्न एग्जाम नहीं होगा दोस्तों, अब की बार Online Exam होगा। यहाँ पर रिटर्न एग्जाम का पैटर्न आपको बताया हुआ है दोस्तों। जो नाविक डिब्बी है उसमें क्या होगा दोस्तों, पहले नाविक डिब्बी और नाविक GD दोनों में ही 80 क्वेश्चन होते थे। सो सब कुछ बदल गया है दोस्तों। सो भाई पुराने पैटर्न पर मत जाइएगा, बिल्कुल सब कुछ अब की बार चेंज हो चुका है। लेकिन जो प्रीवियस एम जो अभी एग्जाम होगा दोस्तों डिब्बी का, उसमें प्रीवियस ही जो है फॉलो होगा। सो ये भी आप ध्यान रखना। सो यहाँ पे देखिए सेक्शन ए, इसमें क्या है दोस्तों, ये पासिंग मार्क्स दिए हुए हैं। अनरिजर्व्ड, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए 30 हैं और 27 हैं दोस्तों एससी एसटी के लिए। सो यहाँ पर इसी प्रकार दोस्तों आपसे बताया हुआ है GD में भी, यांत्रिक में भी। सो अब बात कर लेते हैं दोस्तों एग्जाम पैटर्न की। रिटन एग्जाम यानी ऑनलाइन जो एग्जाम होगा सीबीटी, उसमें क्या होगा, जो आपका दोस्तों सेक्शन ए है, यहाँ पे डीबी आप ध्यान रखना दोस्तों। डोमेस्टिक ब्रांच में क्या होगा, आपसे 60 जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टाइम आपके पास 45 मिनट का रहेगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे भाई 60, 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स के, जिसमें मैथ 20 नंबर का, साइंस 10 नंबर की, इंग्लिश आपकी 15 नंबर की, रीजनिंग आपकी 10 नंबर की और जीके आपकी केवल 5 नंबर की पूछी जाएगी। सो दोस्तों इसमें आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। यहाँ पे कट ऑफ भी रखी गई है दोस्तों, पीएफटी के लिए 30 नंबर, यूआर, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए 27 नंबर एससी एसटी के लिए, और जो सिलेबस रहेगा वो 10th के अकॉर्डिंग रहेगा। उसके बाद सेक्शन बी जो है ये GD है दोस्तों, नाविक GD। इसमें क्या है, 50 नंबर के 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। टाइम केवल 30 मिनट रहेगा। यहाँ पर दो सेक्शन होंगे, मैथ का और फिजिक्स का, दोनों से ही 25-25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे एसएसआर डबल ए में और एयरफोर्स एक्स ग्रुप में होता था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए 20 नंबर आपको लाने होंगे अगर आप अनरिजर्व्ड, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी से बिलोंग करते हैं। 17 नंबर आपको स्कोर करने होंगे अगर आप एससी एसटी या फिर एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। 10+2 वाला मैथ फिजिक्स का सिलेबस रहेगा। ध्यान रखना दोस्तों, ये जो 20 नंबर है सिलेक्शन वाले नंबर नहीं है, ये आपके केवल पीएफटी को क्वालिफाई करने के नंबर हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, इससे ज़्यादा कट ऑफ भी जा सकते हैं। जैसे नेवी में पासिंग मार्क्स होते हैं 5 या फिर 10, एयरफोर्स में होते हैं 10 पासिंग मार्क्स, उसी प्रकार इसमें भी पासिंग मार्क्स जो है रखे गए हैं कुल मिला के। यहाँ पर ये जो सेक्शन 3 और 4 है और 5 है, ये दोस्तों यांत्रिक के लिए हैं, यांत्रिक के लिए हैं भाई, जो आईटीआई डिप्लोमा वाले के लिए हैं वो आप जो है देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पर दोस्तों कैंडिडेट स्कोरिंग, यहाँ पर आप ये जो इंपॉर्टेंट बातें हुई हैं इनको पढ़ सकते हैं। बाकी एक और वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा दोस्तों कौन कौन किन के लिए अप्लाई कर सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टेज टू होगा। अगर आप स्टेज वन को क्वालिफाई कर लेते हैं तो स्टेज टू होगा दोस्तों। स्टेज टू में क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होती है और आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। फिजिकल फिटनेस टेस्ट दोस्तों केवल पास और फेल वाला है, बिल्कुल अच्छे से डिटेल में दोस्तों नोटिफिकेशन को बिल्कुल सिंपल भाषा में दिया गया है, आप भी डाउनलोड कर लेना मेरे टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों या फिर आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे ना Indian Rojgar ऑफिशियल, तो वहां से भी आप जो है इसको डाउनलोड कर पाएंगे। सिंपल सा पीएफटी है दोस्तों, 1.6 किलोमीटर रन है 7 मिनट में, सेम है, 20 स्क्वायर अप है और 10 पुशअप्स हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी सिंपल पास फेल वाला है, सो ये भी आप जो है ध्यान रखना। उसके बाद दोस्तों क्या बताया हुआ है, उसके बाद यहाँ पे बताया हुआ है जो आपका इनिशियल मेडिकल होगा ये भी पास फेल वाला है, ये आपका जो है वहीं पर हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद अगर आपका कोई मेडिकल पॉइंट बनता है तो रीमेडिकल आपको दिया जाएगा। स्टेज थ्री क्या होगा दोस्तों, स्टेज थ्री में आपका जो है स्टेज वन और स्टेज टू की परफॉर्मेंस के बेसिस पर मेरिट लिस्ट जो है प्रिपेयर की जाएगी और फाइनल मेडिकल आपका I N S Chilka पे होगा, जो कि एक जो है ट्रेनिंग सेंटर भी रहेगा आपका, बेसिक ट्रेनिंग सेंटर। उसके बाद वहीं पर एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगी, फाइनल मेडिकल भी वहीं पर होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है अब बात कर लेते हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना होगा। सो इसके लिए जो ऑनलाइन अप्लाई है दोस्तों वो पाँच जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट जो रखी गई है वो उन्नीस जनवरी शाम के छः बजे तक रखी गई है। सो ये भी आप ध्यान रखना, join Indian coast guard dot G O V dot in पर आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आपके पास एक वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर रखिएगा ताकि फर्दर जो कम्युनिकेशन है वो आपको बताई जा सके। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, the candidate can apply for only one post, मतलब एक भी कैंडिडेट दोस्तों केवल एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, आइदर नाविक डिब्बी, नाविक GD और यांत्रिक, मतलब इन तीनों पोस्टों में से केवल एक ही पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, चाहे आपके पास तीनों की क्वालिफिकेशन हो, केवल एक के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप सिंपल 10th पास हैं दोस्तों तो आपको सिंपल सी बात है भाई, अगर आपने टेंथ कर रखी है, इलेवेंथ में पढ़ रहे हो या फिर ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो तो आप डिब्बी के लिए अप्लाई करोगे, ट्वेल्थ आपने पा, पास कर लिया तो आप GD के लिए अप्लाई करोगे। सो सिंपली बात है, वैसे भी बंदा एक के लिए अप्लाई कर पाएगा, लेकिन ट्वेल्थ वाला सोचता था कि मैं डिब्बी के लिए भी अप्लाई कर दूं। सो ट्वेल्थ वालों भैया आप केवल GD के लिए जाना, सो ध्यान रखना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सारी बातें दी हुई हैं कि क्या क्या आपको अपलोड करना होगा, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, ये सारी बातें आपको बताई हुई हैं। एक इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों, अब की बार एग्जामिनेशन फीस भी रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन एग्जाम होगा तो भाई खर्चा लगेगा बिल्कुल, और ये जो एग्जामिनेशन फीस है आप सभी खुशी खुशी पे करोगे, केवल एस सी एस टी को छोड़ के, क्योंकि इनकी कोई भी फीस नहीं है। सो दोस्तों ध्यान रखना भाई, दो सौ पचास रुपये आपको फी कर, पे करनी होगी, जो कि नॉन रिफंडेबल रहेगी। इसको आप ऑनलाइन पे कर सकते हो नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड इनके जरिए। सो फीस है दोस्तों, तो भाई मतलब एडमिट कार्ड सबका आएगा दोस्तों। क्या लिखा है, admit card will be issued for the examination only those candidate who have successfully paid the examination fees and who are entitled for the waiver of the examination fees. मतलब एस सी एस टी को छोड़ के एस सी एस टी को तो फीस है ही नहीं, उनके तो वैसे भी एडमिट कार्ड आएंगे, लेकिन जिनकी फीस है उनको अगर फीस पे कर देते हैं, एलिजिबल है, तो आपका एडमिट कार्ड 101% आएगा, ये गारंटी दी गई है भाई। यहाँ पे बोल्ड अक्षरों में लिखा है, आप क्लियरली पढ़ सकते हो। एग्जाम सिटी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, the candidate give five preference, मतलब पांच जो है आपको विकल्प दिए जाएंगे दोस्तों एग्जामिनेशन सिटी चूज करने के लिए, फेज वन, स्टेज वन और स्टेज टू प्रोसेस के लिए। सो ये सारी बातें आपको जो है बता दी गई हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं टेंटेटिव एग्जाम शेड्यूल की भी। बहुत अच्छी बात है दोस्तों, आपको एग्जाम डेट भी बता दी गई है। यहाँ पे जो टेंटेटिव एग्जाम डेट्स हैं वो क्या है, नाविक GD का जो एग्जाम होगा दोस्तों मिड या एंड ऑफ मार्च में हो जाएगा दोस्तों 2021 के, मतलब तीनों के ही एग्जाम दोस्तों मार्च में आपके कंडक्ट करा लिए जाएंगे, या फिर मिड में या फिर एंड में। उसके बाद जो रिजल्ट है दोस्तों वो आपका डिक्लेयर कर दिया जाएगा। स्टेज टू आपका दोस्तों अप्रैल या फिर अर्ली मई में करा लिया जाएगा। उसके बाद जो स्टेज तीन और स्टेज चार है वो आपका अगस्त अक्टूबर में कंडक्ट करा लिया जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है दोस्तों, अगस्त और अक्टूबर में कंडक्ट करा लिया जाएगा। सो ये भी आप जो है ध्यान रखना और एक अच्छी ईमेल आईडी देना दोस्तों जो कि आपके पास हो, मतलब वो वर्किंग कंडीशन में हो, ताकि आपको फर्दर कोई अपडेट हो वो आपको पता लगता रहे। सो ध्यान रखना दोस्तों, ये सारी बातें आपको बताई हुई हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे, ये तो बाद की बातें हैं, पहले तो आप सभी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद मेडिकल स्टैंडर्ड क्या बताई है, मिनिमम हाइट आपकी होनी चाहिए दोस्तों एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर का चेस्ट एक्सपेंशन और वेट आपका हाइट के प्रपोर्शन होना चाहिए। ये सारी बातें दी गई हैं दोस्तों। और ध्यान रखना दोस्तों, बड़ी खुशखबरी की बात है, जो आपकी ट्रेनिंग है, जो इनिशियल ट्रेनिंग है नाविक जनरल ड्यूटी और यांत्रिक की, वो अगस्त 2021 में स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों आईएनएस चिल्का में। और डोमेस्टिक ब्रांच की दोस्तों अक्टूबर 2021 में स्टार्ट हो जाएगी भाई आईएनएस चिल्का में ही। सो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों, आपको ट्रेनिंग भी बता दी। सो भाई जिसको जॉब लेनी है, जिसको चाहिए कि मैं एक फिक्स में, मतलब एसएससी वैएसएससी के चक्कर में न पड़ूं और यहाँ पे अगर जॉब लेनी है दोस्तों, क्योंकि सारा का सारा शेड्यूल्ड प्रोसेस है, टाइम पे ज्वाइनिंग हो गई, टाइम पे सैलरी मिलेगी, कोई दिक्कत ही नहीं है। सो आप सभी ना जरूर से इसके लिए आवेदन कीजिएगा दोस्तों, और बहुत ही जल्द इसकी प्रिपरेशन भी हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने चैनल पर दोस्तों, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल ऐसी प्रिपरेशन करवा देंगे दोस्तों, 101% आपका सिलेक्शन होगा। सो आप जो है जरूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी स्पेशल क्लास को आप जरूर दीजिए देखिएगा, और वहाँ पे एक्टिवेशन कोड डालिएगा दोस्तों, इंडियन इंडियन एक्टिवेशन कोड डालिएगा, किसी की भी स्पेशल क्लास आप अनलॉक कर सकते हो इंडियन कोड की मदद से। सो ध्यान रखना। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, शाम को छः बजे डेली अनअकैडमी पर जो है लाइव क्लास होती है, सो आप सभी जरूर ज्वाइन कीजिएगा शाम को छः बजे अनअकैडमी पर। दोनों के लिंक अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करने का और मुझे फॉलो करने का और मेरी स्पेशल क्लास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Unacademy Learning App को डाउनलोड कीजिए, SignUp Code एंटर कीजिए इंडियन, और मेरी स्पेशल क्लास को देख लीजिएगा। दोस्तों सैलरी भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। अदर जो बेनिफिट होते हैं जैसे कैंटीन वगैरह की फैसिलिटी, ई सी एच एस की फैसिलिटी, उसके बाद फ्री क्लोथिंग और राशन की फैसिलिटी, ये सारी आपको मिलेंगी दोस्तों, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएंगी। बस आप ध्यान रखना दोस्तों, उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पहले आप इसके लिए आवेदन कर दो। सो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है दोस्तों।
मेरी दुआएं आप सभी के साथ हैं। बाकी मेहनत आप अभी से स्टार्ट कर दो दोस्तों, इतने टाइम पहले आपको नोटिफिकेशन भी मिल गया भाई। सो मतलब तैयारी खींच के ले दो दोस्तों, तैयारी को बिल्कुल एकदम टॉप लेवल की कर दो दोस्तों। बाकी कोई डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट कर सकते हो। और Indian Rojgar ऐप को डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहां पर भी हम आप सभी के लिए बहुत ही अच्छे कोर्सेज वगैरह लेकर आते रहते हैं। एक बार डाउनलोड कीजिए, डेमो वगैरह देखिए, आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाई होगे। So thank you so much दोस्तों, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। और बहुत ही जल्द दोस्तों विद इन ए वीक आपको ये जो नोटिफिकेशन है ये ऑफिशियल साइट पर भी देखने को मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।